नमस्कार, मैं हूं अंशिता, आप देख रहे हैं Article19 India. अगर हरियाणा के मंत्री संदीप सिंह निर्दोष हैं, जूनियर कोच ने उन पर जो भी आरोप लगाए हैं वो सब बेबुनियाद और झूठे हैं, तो फिर मंत्री जी को पॉलीग्राफ टेस्ट से आखिर परहेज क्यों है? क्यों मंत्री जी लाई डिटेक्टर टेस्ट से भाग रहे हैं? ये सवाल तो उठेंगे ही, क्योंकि संदीप सिंह ने पॉलीग्राफ टेस्ट कराने से मना जो कर दिया है। जी हां, यौन शोषण के आरोपी मंत्री संदीप सिंह ने कह दिया है कि वो पॉलीग्राफ टेस्ट नहीं करवाएंगे। इतना ही नहीं, संदीप सिंह ने अपनी ना की बहुत ही बेबुनियाद सी वजह भी दी है। इस मामले से पहले ही हरियाणा की खट्टर सरकार की खूब फजीहत हुई थी। अब मंत्री के इनकार ने विपक्ष को दोबारा मौका दे दिया है। देखिए कि ये मामला दिसंबर 2022 का है, जब एक महिला जूनियर कोच ने हरियाणा के तत्कालीन खेल मंत्री संदीप सिंह के खिलाफ अपनी शिकायत में यौन उत्पीड़न करने, पीछा करने, धमकी देने का आरोप लगाया था। चंडीगढ़ पुलिस के विशेष जांच दल यानी एसआईटी ने मार्च में एक आवेदन दायर कर संदीप सिंह का लाई डिटेक्टर टेस्ट कराने की मांग की थी। बाद में संदीप को नोटिस जारी करके उनका जवाब दाखिल करने के लिए भी कहा था। इस पर संदीप सिंह ने 5 मई को अपना जवाब पेश किया और पॉलीग्राफ टेस्ट करवाने से साफ इनकार कर दिया। संदीप सिंह ने अपने जवाब में कहा कि उनसे व्यापक पूछताछ की गई है और उन्होंने कई बार सभी सवालों के जवाब दिए हैं, इसलिए वो पॉलीग्राफ टेस्ट नहीं कराना चाहते हैं। अब संदीप सिंह के इस इनकार ने नए सवालों को जन्म दे दिया है कि अगर उन पर लगे आरोप झूठे हैं तो पॉलीग्राफ टेस्ट करवाकर खुद को सही साबित क्यों नहीं कर रहे हैं? क्यों टेस्ट से बचने की कोशिश कर रहे हैं? क्यों टेस्ट से उन्हें आपत्ति है? उनके इनकार ने शक की सुई को और गहरा कर दिया है। इस मामले में सिर्फ संदीप सिंह ही नहीं, हरियाणा की खट्टर सरकार की भी खूब किरकिरी हो रही है। हालांकि आरोप लगने के बाद संदीप सिंह ने खेल मंत्रालय तो मुख्यमंत्री खट्टर को सौंप दिया था, लेकिन विपक्ष का कहना है कि इतना संगीन आरोप लगने के बाद भी सरकार ने संदीप सिंह को अभी तक मंत्रिमंडल से क्यों नहीं हटाया है। अब आपको बताते हैं कि मामला क्या है, कब से पीड़िता न्याय मिलने का इंतजार कर रही है और उसे सिर्फ तारीखें मिल रही हैं। देखिए कि जूनियर महिला कोच ने 30 दिसंबर 2022 को पूर्व खेल मंत्री और पूर्व ओलंपियन और भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रहे संदीप सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न का केस दर्ज करवाया था। महिला की शिकायत पर चंडीगढ़ की सेक्टर 26 थाना पुलिस ने मंत्री के खिलाफ पीछा करने, अवैध रूप से बंधक बनाने, यौन उत्पीड़न और आपराधिक धमकी देने के आरोप में केस दर्ज किया था। इतना ही नहीं, महिला कोच का आरोप तो यहां तक है कि मंत्री संदीप ने उन्हें शारीरिक और मानसिक रूप से परेशान किया। पहले तो उन्होंने बचने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने परेशान करना जारी रखा। हैरानी की बात यह है कि जूनियर महिला कोच ने संदीप सिंह के खिलाफ 30 दिसंबर को यौन शोषण का मामला दर्ज कराया था।
इसके लिए चंडीगढ़ एसएसपी की ओर से आईपीएस पलक गोयल की अध्यक्षता में जांच के लिए SIT का गठन भी किया गया था। टीम ने दोनों पक्षों से पूछताछ भी कर ली, जिसके बाद पुलिस को चार्जशीट दाखिल करनी थी। लेकिन केस दर्ज होने के 90 दिन बाद भी पुलिस ने चार्जशीट दाखिल नहीं की, जिस पर भी कई सवाल खड़े होते हैं कि तीन महीने बाद भी चार्जशीट दाखिल नहीं होने का आखिर क्या मतलब है। संदीप सिंह अपनी पावर का इस्तेमाल कर रहा है या उसे किसी का संरक्षण मिला हुआ है। महिला कोच ने बताया था कि खेल मंत्री संदीप सिंह ने उसे इंस्टाग्राम के जरिए कांटेक्ट किया, वैनिश मोड पर बात की, जिससे 24 घंटे बाद मैसेज डिलीट हो गया। उसने बताया कि खेल मंत्री ने उसके साथ स्नैपचैट पर बात करने को कहा, फिर मुझे चंडीगढ़ सेक्टर सात लेक साइड मिलने के लिए बुलाया। मैं नहीं गई तो वो उसे इंस्टा पर ब्लॉक और अनब्लॉक करते रहे। फिर उसे एक डॉक्यूमेंट के बहाने घर बुलाया, जहां मंत्री ने उसके साथ छेड़छाड़ की। बाद में जनवरी 2023 में महिला ने हरियाणा सरकार से संदीप सिंह को तुरंत बर्खास्त करने की मांग भी की थी। खाप पंचायतों और विपक्ष के जबरदस्त हंगामे के बाद संदीप सिंह को अपना मंत्रालय छोड़ना पड़ा। चंडीगढ़ के सेक्टर 26 पुलिस थाने में दर्ज केस में संदीप सिंह पर आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ बयालीस और 506 लगाई गई थी। बता दें कि गंभीर आरोप होने के बावजूद संदीप सिंह को इस मामले में तीन तारीखों में कोर्ट से मोहलत मिल चुकी है। कभी कोर्ट में जज अनुपस्थित रहे तो कभी जज का ट्रांसफर हो गया। वहीं 5 मई को जब मामले की सुनवाई हो सकी और संदीप सिंह ने अपना जवाब दाखिल किया तो उन्होंने पॉलीग्राफ टेस्ट करवाने से साफ-साफ इनकार कर दिया। अब देखना होगा कि कोर्ट का इस पर क्या रुख रहता है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइए। ट्विटर हैंडल है Article19 India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।